हेलो नमस्कार इंदौर मैं प्रशांत दा प्रोपर्टी अपसे आज आपके सामने फिर से एक बार लेकर आये हूँ एक शांदार प्रोपर्टी जो की आपको काफी पसंद आने वाला है आज मैं आपको दिखाऊंगा इस हाउस का सांदार डिजाइन इसकी बहतरीन प्लानिंग एंद प्लानिंग के साथ अट्रैक्टिब इन्टियर हाँ दोस्तों अगर हम इसकी प्लोट साइज की बात करें तो यह बना हुआ है एक हजार स्कार फिट प्लोट एरिया पर and dimension will be 20 by 50 square feet 20 by 50 पर इसकी सांदर planning में आपको दिखाने वाला हूँ आज दोस्तो यह particular house sold out हो चुका है अगर आपको इस घर का planning जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ interior पसंद आता है same as it is आप booking पर भी इसको आप बनवा सकते हैं या फिर आपका किसी location में आपको खुद का plot है तो हम construction करवा कर आपको दे सकते हैं इस type का construction करवाने के लिए कितना खर्चा आएगा and booking पर बनवाने पर कितना आपको price रहेगा house का यह जानने के लिए आप नीचे दिएगा number पर कुझे call कर सकते हैं या comment box में comment कर सकते हैं चलिए start करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसका man door क्योंकि काफी आपको wide मिलेगा then इसकी quality की बात करें तो काफी heavy quality आपको मिलेगी आपके सामने है parking space आप देख सकते हैं इतना बड़ा आपको parking area आपको यहाँ पर provide किया गया है दोस्तो इस गार में आपको छोटी छोटी चीजों का खाल आपके लिए रखा गया है आप देख सकते हैं मीटर बॉक्स कवर्ड करकर दिया गया है देन यहाँ पर आप देखेंगे छोटा से एक fountain दिया हुआ है देन नजर डालिए सामने के आपके front के walls पर आप देख सकते हैं tiles coated wall आपके यहाँ पर मिल रही है देन आप देखेंगे artificial greenery with lights जो की आपके मेंडर पर काफी attractive look आपको provide करवा रही है आप देख सकते हैं आपके house के बाहर की fall ceiling जो की wooden texture में आपको provide की गई है इस gate से आपको view दिखाता हूँ you can observe the space of your car parking तो आप एक नजर मारेंगे हमारे gate के frame और gate पर gate का जो design है अंदर के आप wall आप देख सकते हैं जिसमे mirror texture look दिया गया है same as it is आपको जी theme है जो आपके हमारे gate पर भी मिल रही है आप देख सकते हैं 2550 की planning में hall का space काफी spacious है जिसमें plus dining ये भी आपको मिलेगा और ventilation की बात करें तो ventilation की कोई कमी होने वाली नहीं है इस गर में आप देख सकते हैं काफी बड़ा window front में दिया गया है दूसरे side से भी मैं आपके hall का view आपको दिखा देता हूँ देखे कितना beautiful hall आपको दिख रहा है front में proper lights हैं आप देख सकते हैं इस house का interior जिसके लिए मैंने ये video shoot किया है आप इस type का booking पर भी बनवा सकते हैं आपका तहीं पर plot है उस पर भी बनवा सकते हैं आए चलते हैं और देखते हैं इसका TV unit जो की काफी बड़ा है आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको showcase item रखने के लिए तीन boxes आपको provide देगा हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं जो sheet sunmiker sheet यूज़ की गई है और floor का दो design है दोनों similar हैं TV units में भी आपको 3 lights दी गई हैं तो यहाँ आप देखेंगे इस hall के fall ceiling को यहाँ पर आपको छोटे hanging lamps आपको यहाँ पर मिलेंगे जो की काफी beautiful look दे रहा है fan का space छोड़ा हुआ है देन आप देखेंगे golden mirror skill आपको दीए गए हैं जो की काफी इस hall को luxury look दे रहा है now you can see the showcase rack काफी बड़ा showcase rack आपके यहाँ पर मिल रहा है and this is your wash washing area in front of your dining area you can see the proper lights here now take a look of your hall from your dining area you can see how your hall look from here जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने काफी spacious आपको dining hall area आपको निकाल कर दिया गया है यहाँ पर and then stairs की बात करें तो यह stairs पर profile lights से पूरा decoration आपको प्रोबाइट किया गया है and then आई चलते हैं हम देखते हैं हमारे kitchen का look आप देख सकते हैं काफी rich look आ रहा है kitchen का यह आप देखेंगे side में आपको mirror skills मिलेंगे आईए मैं आपको side में चलतर आपके पूरा look दिखाता हूं इस kitchen का कि यह kitchen कैसा आपको दिखने बाला है आप देख सकते हैं काफी beautiful look आ रहा है काफी rich look आ रहा है काफी luxury look का आप देख सकते हैं इस kitchen का wash vision जो की golden color में आपको दिया गया है sanitary की fitting जो भी आप चाहते हैं जिस company का चाहते हैं उसके according customize हो जाएगी आईए अब बात करते हैं kitchen के platform की size की या shape की तो इसमें आपको L-shape का kitchen का platform आपको provide किया गया है और यहां पर आपको अविंतर का gas pipeline आप देख सकते हैं आपको front में then RO का provision आपको मिलेगा दोनल के fitting आपको यहाँ पर दिये गया है steel का आपको kitchen का sink आपको provide गया है then stove का provision छोड़ा गया है just front में आप देखिंगे chimney का space भी छोड़ा गया है kitchen में आप देख सकते हैं boxes number of boxes कितने हैं और just उसके front में PVC का जो seat है अब हो सकते कितने design से create किया गया है यह seat then platform के stone की बात करें तो इसमें आपको provide glory stone use किया गया है then it'd be talking about the smoothness of the trolleys how they smoothly open देख सकते हैं इतनी easily open and close हो रहे हैं आईए बढ़ते हैं चलते हैं आगे की और और देखते हैं इस kitchen का wash area आप यहाँ पर देखेंगे इस wash area में आप एक sink भी provide किया गया है जो कि surrounded by green light stone and यह पूरा wash area tiles coated है आप देखेंगे front में आपको ventilation आपको from top से आपका ventilation मिल रहा है आईए चलते हैं और देखते हैं इस house के और वी features को आपको यह घर कैसा लगा कैसा लग रहा है यह आप मैं जरूर comment box में comment करके मैं बताएं इसका आप देख सकते हैं common washroom जिसमें Indian toilet seat आपको मिलेगी and then पूरा आप देखेंगे tiles coated washroom है इस house के sanitary की fitting के बात करें तो जगवार company की sanitary fittings आपको यहाँ पर available मिलेगी and then आप देखेंगे यहाँ पर घीजास के point every washroom में आपको available है washroom का top भी PVC seat से cover करके रखा हुआ है दोस्तों आपको बता दो कि इस planning में नीचे एक भी आपको bedroom नहीं मिलेगा जिसके कराण आपका hall का space and kitchen का space बढ़ जाता है अगे देखते हैं इसके stairs stairs के side में lights provide की गई है then आप देखेंगे profile lights available है and granite stone का use किया गया है stairs में and railing की बात करें side में तो आपको railing आपको provide किया गया है फिर आप देखेंगे आपके lobby space में काफी सुंदर beautiful आपको मंदिर बना कर दिया जा रहा है आप देख सकते हैं कितना attractive मंदिर है then नजर डालिए इस मंदिर की बेग्राउंड है बेग्राउंड शीट आपको लगी हुई है जिस पर आप देख सकते हैं आपर धार्मिक मंत्र लिखे हुए है जो कि आपको religious and positive vibes provide करते हैं then मंदिर के storage के लिए यहां पर आपको दो डॉर आपको दिये गए हैं आएए चलते हैं और देखते हैं इस house का master bedroom जो की furniture के साथ बनाया गया है यहां पर आप देखेंगे side में काफी बड़ा wardrobe आपको available है जिसके sliding doors मिलेंगे आपको bed आपको आपको देख रहे हैं छे वाई छे का बैड है य यह चल कर मैं आपको दिखाता हूँ side से इस bedroom का view आप देख सकते हैं दो दो बॉर्डरॉप का space आपको available मिलेगा एक बिंडो दिया जा रहा है आपको बैट कूपर ventilation के लिए furniture की quality की बात करें तो आईए मैं दिखाता हूँ furniture की quality में इसको slide करके आपको सामने दिखा रहा हूँ कितना smoothly slide हो रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं furniture की quality काफी quality maintain करके दी गई है furniture में भी काफी features आपको यहाँ पर मिलेंगे पूरा furniture जो आप देख रहा है वो सारा white sun michael sheet से covered है आप देख सकते है quality and shine of the furniture जो की काफी luxury view प्रोवाइड करवा रहा है इस bedroom को देन बैट के पास में आप देखेंगे आपको दो side boxes available है इस bedroom की balcony भी east facing है इसलिए ventilation की कोई कमी नहीं आने वाली है आप देख सकते हैं balcony का space काफी spacious है और यहाँ पर भी आपको artificial grass आपको मिलेगी जो की आपकी balcony को काफी beautiful look provide करवा रहा है और इसके ball की हम बात करें आप देखेंगे बाहर के जो walls है बाल्स पर भी आपको tiles यहाँ पर मिलेंगे पुरा cupboard किया गया है tiles से नीचे से ऊपर तक then आईए चलते हैं और इस master bedroom का जो attached washroom है वो मैं आपको दिखाता हूँ जो की काफी spacious है you can see the space of washroom आप देखेंगे पुरा washroom में black and white combination जो है tiles का वो आपको दिया गया है geezer का fitting मिलेगा sanitary आपको jaguar company कि यहाँ पर दी गई है आप देख सकते हैं then आप देखेंगे इस washroom में आपको western toilet seat यहाँ पर मिलेगी तोड़ इस artificial green tree आपको है geezer के fittings है और towel hanging stands आपको यहाँ पर मिलेंगे फिर बात करेंगे हमारे cabinet की mirror cabinet आपको मिल रहा है जिसमें आप आपका like toothpaste, brush and saving creams वगरा आपने आप इस्टोर कर सकते हैं overall हम बात करें तो washroom की सबस्ट जो facilities होनी चाहिए हो सारी facilities इस washroom में available है आएए चलते हैं और देखते हैं इस house का third bedroom यहां second में से लिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि इसका second bedroom locked है क्योंकि इसमें कुछ सामान रखा हुआ है that's why we locked है आएए चलते हैं आप पर से देखेंगे stairs का view और देखते हैं हमारा third bedroom bedroom जो की काफी spacious होने वाला है आप देख सकते हैं फ्रंट में lobby space एक टाइप से आपको प्रेंट house टाइप से एक bedroom आपका बन सकता है क्योंकि इस bedroom के just front में आप देख सकते हैं terrace का space आपको मिलेगा ठोड़ा सा वियू में आपको दिखा देता हूँ कि आपका ilrice का view कैसा आएगा आप देख सकते हैं किस type का terrace का लिए रह रहता है आपके इस bedroom के सामने आई किस bedroom के सामने आई चलते हैं और visit करते हैं हमारा third bedroom बेड्रूम का आप स्पेस देख सकते हैं काफी स्पेसेस बेड्रूम है इसका वाश्रूम की बात करें तो आप देखिए वाश्रूम इसमें बाट टब एविलेबल है देन वैस्टन टॉलेट सीट आप यहां पर मिलेगी मुश्टली फीचर्स जो हैं इस वाश्रूम के सिमिलियर टू रहेंगे हमारे अधर वाश्रूम के फीचर्स के साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं आपको बता दूँ इस हाउस के हर बेड्रूम में आपको एसी की लाइन्स प्रोबाइट की गई है अगे चलते हैं और देखते आपके फेमिली के साथ आपके सकते हैं देन चिल्डरं के लिए सेप्टी ग्रिल से यहां पर प्रोबाइट की गई है और लाइट की बात करें तो यहां पर आपको काफी फीचर्ड एंड डिजाइनेबल राइट्स मॉडर्न आपको यहां पर मिलेगी तो दोस्तों कैसा यह प्रोपर्टी के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें एंड शेयर करें हमारे चैनल के प्रोपर्टी के वीडियो के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारे प्रोपर्टी के अपडेट मिलते रहें अपना द्यान रखें अपनी फैमिली का द्यान रखें और आज पास सफाईद बनाए रखें जाहिंद